खेसारी लाल यादव एक बार लाइव आकर रोते हैं और उसके बाद उनका अपना यादव समाज उनके लिए पागल हो जाता है। पागल का मतलब कि उनके लिए कुछ भी करने को तैयार होता है। सोशल मीडिया पर हर मिनट एक एक पोस्ट होता है जिसमें खेसारी लाल यादव का समर्थन होता है। लेकिन आज वही यादव समाज पूछ रहा है कि भागलपुर में नीलम यादव के साथ जो हुआ उस पर खेसारी लाल यादव ने अब तक एक ना ट्वीट किया, ना अपने Facebook पर पोस्ट किया, बाकी कुछ करने की तो बात ही छोड़ दीजिए। खेसारी लाल यादव को हर छोटे बड़े चीज पर पोस्ट करना होता है, हर छोटे बड़े चीज पर ट्वीट करना होता है, लेकिन भागलपुर में नीलम यादव को खत्म कर दिया गया, निर्दयता से खत्म किया गया। अब पूरा परिवार उनका इंसाफ मांग रहा है, लेकिन विडंबना देखिए कि ना खेसारी लाल यादव को अब तक फुर्सत मिली कि वो एक पोस्ट कर पाए। वो खेसारी लाल यादव जिनके एक बार रोने पर पूरा का पूरा यादव समाज उनके लिए खड़ा हो जाता है, और सवाल भी अब यादव समाज ही पूछ रहा है। दूसरी तरफ अगर यादवों का आप वोट लेने वाली पार्टी के तौर पर देखेंगे तो राजद है, लेकिन राजद की तरफ से ना कोई बड़ा नेता गया, ना किसी नेता ने खुलकर इस मुद्दे को उठाया, और इसको लेकर के अब सोशल मीडिया पर लोग खुलकर लिख रहे हैं कि आखिरकार खेसारी लाल यादव चाहे तेजस्वी यादव, इनके लिए समाज पागल क्यों रहेगा। खेसारी लाल यादव के लिए अभी पांच दिन पहले तक खासकर उनका अपना समाज, वे अपने समाज से आकर रोते हुए कहते हैं कि राजपूत समाज के लोग परेशान करवा रहे हैं, वे बार बार कहते हैं और उसके बाद अपने समाज के लोगों से वे हर बार की तरह मदद मांगते हैं, तब बाकायदा उनको समर्थन मिलता है। लेकिन अब भागलपुर की घटना पर मौन सवाल उठाता है। बाकी हम नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। यह वीडियो रोडवेज ऐप के द्वारा प्रायोजित है। रोडवेज बिहार का एक ऐसा स्टार्टअप है जो आपको वन वे टैक्सी राइड और कार पुलिंग की सुविधा बेहद ही कम पैसों में उपलब्ध कराती है। वन वे टैक्सी राइड का मतलब कि अगर आप रोडवेज की टैक्सी से कहीं जाएंगे तब आपको सिर्फ एक तरफ का किराया देना होगा, जो कि बेहद सस्ता होगा। तो अगर आप रोडवेज के साथ यात्रा का आनंद लेना चाहते हैं तो प्ले स्टोर खोलिए, वहां पर रोडवेज नाम का ऐप होगा, उसे डाउनलोड कीजिए और यात्रा का आनंद लीजिए। अब हम लोग वापस आते हैं भागलपुर की घटना पर। भागलपुर की पूरी कहानी हमने आपको पहले भी बताई है, हम एक बार फिर से थोड़ा सा बता देते हैं कि कुंदन यादव अपनी मां Nilam Yadav के साथ बाजार जाता है और इसके पीछे की कहानी यह है कि उसकी मां और उसी का पड़ोसी शकील मियां के साथ पैसे के लेन देन को लेकर विवाद था। अब जब बाजार से कुंदन यादव मां को लेकर आता है तब वो रास्ते में, मतलब गांव से कुछ दूरी पर उसको कुछ काम होता है अपने खेत वगैरह में, तब वो अपनी मां को उतार देता है और कहता है कि मां तुम पैदल चली जाओ। और कहानी के अनुसार मां हमेशा ऐसा करती थी कि गांव से कुछ दूरी पर वो पैदल आती थी जाती थी, तो लिहाजा उस दिन भी नीलम देवी पैदल वहां से निकल पड़ी। लेकिन शकील मियां कुछ दिन से लगातार इस योजना पर काम कर रहा था, उसके साथ उसका भाई था, वो रास्ते में छिपकर बैठा था, उसने मौका देखा और नीलम देवी पर हमला किया।
अब नीलम देवी की कहानी यहाँ पर खत्म होती है, मतलब कि नीलम देवी को उसने मार दिया। अब इसके बाद जो पूरा का पूरा माहौल बना, इसमें सबसे ज्यादा सवाल पूछा गया कि खेसारी लाल यादव के कारण पूरा का पूरा समाज एक दूसरे समाज के बारे में लिखता रहा, बोलता रहा, लेकिन खेसारी लाल यादव को भागलपुर की घटना पर एक बार इतना भी नहीं लगा कि कम से कम कुछ इसके बारे में लिख दिया जाए, कम से कम Facebook या Twitter पर एक ट्वीट कर दिया जाए, एक Facebook पर पोस्ट कर दिया जाए। वो खेसारी लाल यादव जो हर कुछ दिन के बाद अपने समाज का नाम लेकर अपने समाज से रोते हुए मदद मांगते हैं और बाकायदा उस वक्त पर उनका समाज एक पैर पर उनके लिए खड़ा रहता है। फिलहाल भागलपुर की घटना राष्ट्रीय स्तर पर इसके बारे में हर कोई जान रहा है, हर कोई इसके बारे में चर्चा कर रहा है। हालांकि पुलिस का कहना है कि पैसे का लेन देन का मामला है तो धर्म से मत जोड़िए। बात बिल्कुल ठीक है कि धर्म से नहीं जोड़ा जाना चाहिए, लेकिन आमतौर पर आपने भी देखा होगा कि कहीं भी ऐसी घटना होती है तब नेता वहां पर उस जाति के खासकर पहुंचते हैं, चाहे वो कहीं का भी अब घटना उठा लीजिए। लेकिन भागलपुर में Nilam Yadav को के साथ जो कुछ हुआ उसके बाद से उनके अपने जाति का वोट लेने वाले नेता, उनके अपने जाति के नाम पर अपना चेहरा चमकाने वाले भोजपुरी सुपरस्टार कोई कुछ एक लाइन लिखने तक को तैयार नहीं है। अब इसके पीछे का कारण क्या है? तो इसके पीछे का कारण खुलकर कहा जा रहा है कि जो अपराधी है वो एक विशेष धर्म से ताल्लुक रखता है, तो अगर इसके बारे में कोई नेता या खेसारी लाल यादव कोई कुछ लिखेगा तो उनको लगता है कि हमारी अपनी छवि बिगड़ जाएगी और यहां पर इसीलिए वो अपने समाज के साथ खड़े नहीं हैं। और तब सोशल मीडिया पर खासकर खेसारी के लिए सवाल उठता है कि जब आप रोते हैं तब आपका समाज आपका साथ देता है, तो जब समाज के किसी व्यक्ति को जरूरत पड़ती है तब आप उसके लिए एक पोस्ट या Twitter पर ट्वीट क्यों नहीं कर पाते? और बात सही भी है कि अगर खेसारी समाज को वापस कुछ लौटा नहीं पाएंगे तो उनको अपना समाज केवल उनको देगा, आखिर क्यों? बाकी भागलपुर की घटना में जांच आगे चल रही है, कड़ी से कड़ी कार्रवाई करने की बात कही जा रही है कि हम कानून के लिहाज से कड़ी से कड़ी सजा दिलवाएंगे। बाकी आगे क्या कुछ होगा उसकी जानकारी हम आप तक पहुंचाएंगे। आप Janta Junction के साथ जुड़े रहिए। कैमरे से विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।